नमस्कार, खबर समय जगत में आपका स्वागत हैं, मैं हूँ आपके साथ जतेंद्र जेहन, आईए नजर डालते हैं आज की कुछ मुख्य खबरों पर 24 शेतर से مाद्मी पार्टी नेता अनेंद्र गोविन बिस्टर की समस्याँ भाजबर सरकापत जम का निशाना साधा अपने आंदुलन के बारे में खबर समय जगत से साच city किया आम आदमी पार्टी नेता अनेंद्र गोविन बिस्टा जी हैं और इनका पूर्ब में भी दाजनेती ठुराना रहा है और आम आदमी पार्टी जौईन करने और आपके साथ इतना बड़ा जनसमू है और इस छेत्र की क्या-क्या समस्याएं हैं जिसके कारण आप ने इतना रख किया है देकि चुरहट विदानसभा में इतने बड़े-बड़े नेता होने के बाद भी आज की तारिक में चुरहट पिलकुल पिछड़े की स्रीड़ी में आता है यहां ना अच्छे स्कूल है ना अच्छे स्वास्ति वरस्ता है बिजली के लिए लोग काफी परिशा कि लिए फिर नहीं हैं किसान्खाथ दीज के लिये परिशानलगे सिचाई के लिए परिशान है इन सब चीजuyu को देखने के बात ऐसा लगा कि जनता की बीच जाना चहिए और जनता की परिशानियों को शासन प्रशासन के सामने रखना चाहिए बस उसी उद्देश को लेके हमाद जंता के पीछ है अभी आपने अल्टर टेक्ट सीमें ठेक्टी में पिसानों के प्रती आंदोलन में काफी बढ़ चट कर उनकी काफी मदद की और शेत्र की जंता भी दर्द कर रहूं है काफी सा इसके बारे में पिल बताईए यह कभी जेपी के पास हुआ करते थी 2017 में जेपी से अल्टर टेक्ट में इसको खरीद लिया और वहाँ जो किसानों की जमीन ले जेए तो जब जेपी ने वहाँ जमीन लेती तब यह कहा था कि जिसकी भी जमीन ली जाएगी उसको मुआपजे के साथ साथ यहाँ पर नोकरी दी जाएगी और नोकरी भी पर्मानेंट दी जाएगी लेकिन हुआ क्या कि जेपी ने भी को पर्मनेंट नहीं किया और अल्टा टेक्ट में भी जब वो काम कर रहे हैं उनका घर नहीं चलता है तो यही बात उन जो वहाँ पर कर्वचारी लोग काम करते जिनकी सारों ने अपनी जमीन दी हुई थी उनने हमसे चड़ जाएगी कि भीया इनके विरुद्ध आप हमारा सयोग करिए कि कम से कम यह हमारी तंखा तो बढ़ाएं हमें पर्मनिंट तो करें उसी कि उसमें जब उन्होंने अपना अंदोलन किया तो उसमें हमारा उनको पूरा समर्थन था हमने गया भी है चाहे नेता हो चाहे और अधिकारी हो वह अटरटेक के अलावा किसी की बात सुनने को तयारी नहीं है तो हम लोगों ने का ठीक है भी दो महीने संगर्स करतें चुनाओ का समय चुनाओ के बाद देखेंगे अगर जनता ने हमें मौका दिया तो फिर उनको अच्छे ढंग पर चल सकते हैं तो इसी में अंदोलन में मैं संबलित हुआ और उन्रों का सभी अच्छा परतमान बार्ति जनता पार्टी जहां पर जिसका सासा नहीं यहां पर वो तो सिर्प ड्रामे वाजी वाली सरकार है पिछले चार सालों में उन्होंने कुछ नहीं किया रस्टाचार अपनी चरम सीमा पे था महगाई है बिलकुल पूरे जोर पे है युवाओं को ना कहीं रोजगार दिया किसान भी परेशान बिजली की समस्या हर छेत्र में है जब चार साल साड़े चार साल बीद गया पाच्वा साल चुनाओ आ गया तो लाड़ली बेहनों के नाम का एक ए इतनी लचर थी आपने क्या क्या भी थोड़े दिन पहले रामपूर अस्पताल में एक दो साल के बच्चे का पैर कड़ गया तीन गहंटे तक उसको प्रात्मिक इलाज नहीं मिला यह स्वास्त विवस्ता है सिक्षा विवस्ता के लिए तो आप गाउं गाउं जाते ही वो जो स्कूले हैं वो बच्चों को पढ़ाने के ना होकर सिर्फ दस से पाच उनको वहां बेड़ के रखो बस तो यह सारी चीजें जनता ना पूछे तो सब को उनोंने एक एक हजार रुपए की मेलाओं को देंगे और इसी उस पर पूरा सब का ध्यान एक हजार पे लाती हैं अभी आपने चुरहट विद्दूत मंडल का घेराव किया काफी सारा जन समूत आपके साथ में और आगामी तीन तारिक को आप खट्डी में घेराव करने वाले हैं यहां की समस्याओं में तो कुछ सुधार हुआ है और खट्डी के बारे में मैं नहीं जानता आप बता है कि मद्द्देश में बिजली का वतपादन अच्छा हो रहा है लेकिन जो का डिस्तिवीशन होता है तो इस के लिए ट्रांसफरमार की ज thoughtful पड़तह पड़ताु है केबल की जहुरत लाई, लेकिन उस समय इतनी उसमें कमिशन को री हुई कि जो सबसे खराब केबिल थी, वो सरकार में खरी थी, जो सबसे खराब क्वालिटी के ट्रांसफार्मा होते थे उसको करेड़ा, उसके बदोलत आज दस साल बाद वो केबले गलगल के गिर रही है, ट्रांसफार्मा खर सरक्षर्ट तयार करना पड़ेगा जिसमें पूरी नई केबलें हों नए ट्रांसफारमार हों कनेक्शन के साब से केबिसिटी बनाई जाए तो संघर्स कर रहे हैं जहां आज चुरहट विधान सावर में सो ऐसे गाओं हैं जहां कि ट्रांसफारमार जले हुए हैं सरकार के पा for the latest news subscribe to your channel and press the bell icon